Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो BPSC TRE 2.0 से रिलेटेड जो भी अपडेट है वो मैं आपको बताने वाली हूँ। और बीपीएससी ने एक ऑफिशियल नोटिस जारी किया है, ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको दिख सकता है, यहाँ पर आप देख सकते हो। बाकी और भी बहुत सारे अपडेट हैं, जैसे कि BPSC TRE 3 से रिलेटेड, क्योंकि आपको पता है कि तीन बार मौका का जो स्पष्टीकरण है वो अभी तक नहीं आया कि किस तरीके से काउंट होगा, और बहुत सारे अभ्यर्थी परेशान हैं क्योंकि TRE 1 भी हो चुका है, TRE 2 भी हो चुका है, तो अलग-अलग काउंट किया जाएगा। फॉर एग्जांपल 1 टू 5 का, 6 टू 8 का, या फिर इन, इन सबको एक तरीके से काउंट किया जाएगा, ये अभी भी स्पष्ट नहीं है। और पहली बात, तीन मौका को ख़त्म भी करना चाहिए, क्योंकि ये बैक टू बैक आप परीक्षा ले रहे हो, मौका भी नहीं मिल रहा है, तो इससे रिलेटेड भी इन्फॉर्मेशन है। बीपीएससी कुछ अभ्यर्थियों का रिजल्ट रद्द कर दिया गया है और TRE 3 से भी रिलेटेड, क्योंकि अब जो है तैयारी होने वाली है TRE 3 की। तो पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, सो that आपको अपडेट मिलता रहे। तो सो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगी कि टेक्स्ट बुक पे अभी अब तक की सबसे बड़ी सेल आई है, और आपको पता है कि आपका ctet का एग्जाम है, बीपीएससी का एग्जाम है, जो भी एग्जाम है, और वहाँ से आपको प्रीवियस क्वेश्चंस मॉक टेस्ट करने ही होते हैं, तो उसके लिए आपका टेक्स्ट बुक सबसे बेस्ट होगा, क्योंकि ये प्राइस बहुत कम है और इसमें 29 से 31 दिसंबर के बीच में ये सेल चल रहा है। इस बीच में अगर आप लेंगे तो आपको एक तो सस्ता भी पड़ेगा, दूसरा आप एवरी आवर जो है एक्साइटिंग प्राइस भी जीत सकते हैं, जो कि आपको यहाँ पर दिख रहा है। देखिए यहाँ पर जो है ना पास एंड Pass Pro दोनों पे ये जो है सेल आई है, और ये आखिरी बार है क्योंकि इतना सस्ता अभी तक नहीं आया है। टेक्स्ट बुक पास आपको देख सकते हो 179 में और Pass Pro आपको 269 में, बट ये इतना कम आपको तब मिलेगा जब आप GKC code use करेंगे। तो याद रखिएगा जब भी आप ये परचेज करने जाएं तो आप GKC code जरूर यूज करना, इससे आपको सस्ता पड़ेगा। सारी डिटेल आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से आप परचेज कर सकते हो। एंड याद रखना कि 29 31 दिसंबर के बाद से यह मौका नहीं मिलेगा, उसके बाद से इसकी प्राइस बढ़ जाएगी, तो चेकआउट जरूर करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले तो जो एक नोटिस आई है ये देखिए, बहुत सारे अभ्यर्थी पकड़े जा रहे हैं, सीटों की संख्या बढ़ रही है, क्योंकि ये अभी जस्ट अपडेट आया है बीपीएससी के साइड से कि अंतर्गत आयोजित अध्यापक प्रतियोगिता परीक्षा में इम्पर्सोनेशन में लिप्त निम्नलिखित अभ्यर्थियों को हमेशा के लिए प्रतिवारित किया जाता है। मतलब 49 अभ्यर्थियों ने अपनी जगह पर किसी और को रख रखा था, मतलब जो स्कॉलर्स होते हैं उनको बैठाया था पेपर देने के लिए। तो ऐसे 49 अभ्यर्थी जो कि इसमें पकड़े गए हैं कि उन्होंने फेक तरीके से किसी और को बैठाया था अपनी जगह पे, तो उन लोगों को हमेशा के लिए, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, हमेशा के लिए आजीवन बैन लगा दिया गया है। अब वो कभी भी बीपीएससी के किसी परीक्षा में नहीं बैठ सकते हैं। और ये इनका नाम, फादर का नाम, सब कुछ डिटेल में आया है, ये देखिए। तो आप समझ सकते हो अगर ये सारी चीज़ें नहीं होती, नहीं पकड़े जाते, तो ये भी टीचर बन गए होते और आराम से नौकरी कर रहे होते। तो कहीं ना कहीं एक बहुत अच्छा है कि ऐसे लोगों को बैन किया गया है और ये ताकि आगे से कोई भी ना कर सके। तो ये रहे 49 स्टूडेंट्स के नेम। तो इनका सिलेक्शन हो चुका था, इनका लिस्ट में नाम भी आ गया था, लेकिन अब इनको बाहर कर दिया गया है। तो ये भी सीटों की संख्या अब खाली ही हो रही है। और भी लोग हैं जैसा कि आप देख सकते हो।
सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में होगी नवनियुक्त शिक्षकों की जांच। अब टीआरई वन वालों की भी स्टार्टिंग से जांच होगी पंद्रह जनवरी से, ताकि अगर कोई फेक अभ्यर्थी है तो उसको बाहर किया जाए। शिक्षा विभाग ने सभी जिलों को जारी किया आदेश, जांच के दौरान फर्जीवाड़े फर्जीवाड़े में पकड़े गए शिक्षक जाएंगे जेल। ये भी चीज़ है और होना भी चाहिए, क्योंकि टीआरई वन में बहुत लोग ऐसे हैं जो कि योग्य अभ्यर्थी का सीट खा चुके हैं और किसी और ने उनका पेपर दिया है, गलत तरीके से शामिल हुए हैं। राज्य में बीपीएससी से नियुक्त सीसीटीवी की जांच अब सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में होगी। वैसे तो यह जांच पहले चरण में योगदान कर चुके एक लाख शिक्षकों की चल रही है, वहीं राज्य में दूसरे चरण में बीपीएससी से नियुक्त होने वाले शिक्षकों की होगी। इसके लिए शिक्षा विभाग की ओर से सभी जिलों को आदेश दे दिया गया है। इसमें यह भी कहा गया है कि सभी नवनियुक्त शिक्षकों के थंब इंप्रेशन की भी जांच सुनिश्चित की जाएगी। जांच की व्यवस्था जिला मुख्यालय में की जाए। यदि जांच के दौरान कोई फर्जी शिक्षक पकड़े जाएं तो उसके खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई जाएगी। प्रधानाध्यापकों के शिक्षकों का प्रधानाध्यापक जो है वो शिक्षक का करना होगा सत्यापन। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने अपने आदेश में कहा है कि सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में होने वाली जांच प्रक्रिया के दौरान संबंधित विद्यालयों के प्रधानाध्यापक भी मौजूद रहेंगे। जांच करने वाले पदाधिकारी को प्रधानाध्यापक यह बताएंगे कि ये वही अध्यापक हैं जो पिछले एक माह से उनके विद्यालय में पढ़ा रहे हैं। यदि बीपीएससी की मशीन में स्टोर थंब इंप्रेशन से संबंधित अध्यापक का थंब इंप्रेशन मेल नहीं खाएगा तो ये माना जाएगा कि संबंधित शिक्षक फर्जी है। उसके बाद से गहन छानबीन कर प्राथमिकी होगी, शिक्षक की गिरफ्तारी भी होगी। थंब इंप्रेशन की जांच विद्यालय अवधि के बाद होगी और प्रत्येक विद्यालय के प्रधानाध्यापक भी शामिल होंगे। मतलब वो जाएंगे और बताएंगे कि हाँ ये जो टीचर है ये हमारे यहाँ पे एक महीने से पढ़ा रहे हैं और इनका जांच किया जाए। तो ये एक अपडेट है। बाकी आप देख सकते हो शिक्षक नियुक्ति परिणाम पर आपत्ति तीन से होगा। मैंने आपको बताया है जितने लोगों को, को भी आपत्ति हो आप तीन से कर सकते हो। शिक्षक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा के परीक्षाफल से संबंधित कोई शिकायत या आपत्ति हो तो शिक्षक अभ्यर्थी तीन से तेरह जनवरी तक ऑनलाइन आवेदन दर्ज कर सकते हैं। इसके लिए अभ्यर्थियों को शपथ पत्र देना होगा। अभ्यर्थी बीपीएससी वेबसाइट पर लॉगिन आईडी और पासवर्ड के माध्यम से अपनी शिकायत दर्ज कर सकते हैं। तो ये है आपत्ति तीन से, ठीक है। तो सही तरीके से करिएगा, क्योंकि पिछली बार जिन लोगों ने गलत शपथ पत्र नहीं दिया था उनके ऊपर भी कार्रवाई हुई है, ठीक है। तो ये भी ध्यान में रखना। देखो 49 अभ्यर्थियों को हमेशा के लिए बैन किया गया है और चार शिक्षक अभ्यर्थी को पाँच साल के प्रतिबंधित कर दिया गया है। बीपीएससी ने चार शिक्षक अभ्यर्थियों को पाँच साल के प्रतिबंधित कर दिया है। इन्होंने शिक्षक नियुक्ति की विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं एवं प्रकाशित परीक्षाफल पर सोशल मीडिया पर तथ्यविहीन आधारहीन आरोप लगाया था। तो कोई भी गलत चीज़ें आप सोशल मीडिया पे ना डालें, क्योंकि ऐसे जो अभ्यर्थी पकड़े गए थे उन्होंने आयोग की छवि को धूमिल किया है। राहुल कुमार, सारम शर्मा, पिंकी कुमारी और शिवम सांडिल्य शामिल हैं। इनको पाँच साल के लिए बीपीएससी के एग्जाम से बाहर कर दिया गया है, ठीक है। और ये देखिए अभी जो मैंने आपको बताया ना, अपनी जगह दूसरे की परीक्षा में बैठाने के कारण 49 अभ्यर्थियों पर आजीवन बैन किया गया है। और ये होना भी चाहिए, क्योंकि इन लोगों के ही वजह से और भी ज़्यादा करप्शन बढ़ता है, क्योंकि ये अभी नौकरी में भी नहीं आए हैं, उसके पहले ही इन लोगों का दिमाग देखिए कितना चल रहा है।
दूसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा में अपनी जगह पर दूसरे को परीक्षा में बैठाने के कारण 49 को जीवन भर के लिए आजीवन बैन कर दिया गया है। इन अभ्यर्थियों के नामों की सूची पिता का नाम जन्म तिथि के साथ वेबसाइट पर जारी किया गया है ताकि आप देख लें। और सहायक अंकेक्षण अधिकारी का 16 जनवरी से साक्षात्कार ये है। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हो उच्च माध्यमिक हिंदी का परीक्षा फल संशोधित। बीपीएससी ने दूसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा में उच्च माध्यमिक हिंदी के पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के अंतर्गत 26 दिसंबर को जारी किए गए परीक्षा फल को संशोधित किया है। इसमें 31 अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया है। त्रुटिपूर्ण दस्तावेज वाले अभ्यर्थी 3 जनवरी से अपलोड करेंगे। तो 3 जनवरी से जिसके भी डॉक्यूमेंट गलत हैं वो अपना 3 से लेकर 7 तक अपलोड कर सकते हैं डॉक्यूमेंट्स, जिसके में भी मिस्टेक हो, ठीक है। और ये तो आपको पता ही है, जो भगोड़े शिक्षक हैं इनकी बनेगी सूची, आगे से किसी भी बहाली में नहीं मिलेगा के के पाठक। तो ये एक चीज़ें निकल कर आ रही हैं कि इनको नौकरी मिल गई है बट ये लोग स्कूल नहीं जा रहे हैं। आप यहाँ पर देखो, स्कूलों के पहले चरण में योगदान देने के बाद से लगातार गायब रहने वाले शिक्षकों को भगोड़ा घोषित किया जाएगा। साथ ही उनकी सूची तैयार कर उन्हें अगले चरण की किसी भी भर्ती में शामिल नहीं होने दिया जाएगा। मतलब ये लोग टीचर बन चुके हैं, सैलरी भी मिल रही है बट जा नहीं रहे हैं स्कूल। और शिक्षा विभाग के जो के के पाठक हैं उन्होंने कहा है कि वे शुक्रवार की देर शाम मिठनपुरा स्थित शिक्षा भवन से ही प्रदेश भर के सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि अब तक योगदान दे चुके शिक्षकों का डाटा तैयार कर उपलब्ध कराएं, साथ ही ऐसे शिक्षकों को भी चिन्हित करें जो कि एब्सेंट रह रहे हैं लगातार, ठीक है। उन्होंने कहा कि प्रदेश स्तर पर भगोड़े शिक्षकों की सूची तैयार की जाएगी। उन्होंने डीईओ का आदेश दिया कि प्राथमिकता के आधार पर शिक्षकों का प्राण नंबर जनरेट कराएं ताकि शिक्षकों के खाते में उनका वेतन समय से भेजा जा सकेगा। और अध्यापकों के रीवेरिफिकेशन के लिए जिलों में लगेगी थंब थंब इंप्रेशन। तो टीआरई वन का दोबारा से रीवेरिफिकेशन होगा ताकि जो भी फेक कैंडिडेट्स हैं उनको बाहर किया जाए। तो ये सारी अपडेट है। और यहीं पर बीच में एक अपडेट आ रहा है जो कि आपको पता है, जो छात्र नेता हैं उनके द्वारा ही बोला गया है कि BPSC TRE में जो तीन मौका है उसको सरकार बीपीएससी स्पष्ट करे, नहीं तो आने वाला जो टीआरई थ्री है ये बहुत मुसीबत हो जाएगी, क्योंकि अभी तक इन्होंने क्लियर ही नहीं किया है कि आप तीन मौका किस तरीके से करोगे। टीआरई वन हो गया, फिर हड़बड़ाहट में टीआरई टू हो गया, तो अभ्यर्थी सबसे ज़्यादा परेशान है जिनका नहीं हुआ है कि अब तीसरा लास्ट मौका है हमारे पास, किस तरीके से काउंट होगा। तो इसमें सोशल मीडिया पे भी ट्वीट किया जा रहा है, आप सभी भी शामिल हो सकते हैं। और जो छात्र नेता है उन्हीं के माध्यम से बताया गया है कि तीन मौका को ख़त्म करना चाहिए, इसमें बा, जो बाध्यता है उसको बदलाव करनी चाहिए। आपकी इस पर क्या राय है ज़रूर बताना। एंड अगर आपको लगता है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट कर सकते हैं, तो ये अपडेट बीपीएससी तक पहुंचेगी। Then BPSC इस पर कोई ना कोई जस्टिफिकेशन या स्पष्टीकरण जरूर करेंगे, ठीक है। और रही बात BPSC TRE थ्री, तो ctet का एग्ज़ाम है आपका जनवरी में और सारी चीज़ें कंप्लीट हो चुकी हैं, आपको पता है, सारे रिजल्ट्स आ चुके हैं, बस ज्वाइनिंग नियुक्ति वगैरह बाकी है। इसके बाद से टीआरई थ्री का सब कुछ स्टार्ट हो जाएगा। तो जितने भी ctet वाले कैंडिडेट्स हैं, ctet का एग्ज़ाम अच्छे से देना, तो आपको BPSC TRE थ्री में बैठने का मौका मिलेगा, एग्ज़ाम देने को मिलेगा और यहाँ से आपकी भी एक नौकरी पक्की हो सकती है। बट कोई भी गलत रास्ता मत अपनाना, क्योंकि बहुत सारे लोगों को बीपीएससी से बैन किया जा रहा है, ठीक है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको देनी है, बाकी कोई भी डाउट होगा तो प्लीज़ बताना। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.